हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है नवमांश कुंडली और विवाह के बाद लाभकारी स्थिति। अधिकतर हमारे पास यह प्रश्न भी आता है, मान लीजिए आपका लड़का है, आपका प्रश्न है कि आने वाली बहू जो भी हमारे बच्चे की पत्नी होगी वह कामकाजी होगी या नहीं, या उससे लाभ वाली स्थितियाँ है या नहीं। या आप लड़की वाले हैं तो आपका प्रश्न होता है कि जिस लड़के से विवाह होगा हमारी बच्ची का, लड़की का, तो वह लड़का अच्छा लाभ कमाएगा या नहीं, उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी या नहीं रहेगी। इसको समझने के लिए हम नवमांश चार्ट को भी देखते हैं। नवमांश चार्ट की एक ऐसी स्थिति जो बताएगी कि विवाह के बाद लाभ वाली स्थिति है या नहीं, पत्नी से लाभ है या नहीं, या पति से लाभ है या नहीं। इसके लिए हमें नवमांश कुंडली देखनी होती है और विशेषकर नवमांश कुंडली में लग्न, जैसे हम लग्न को देखते हैं कुंडली में, आप यहाँ पर कुंडली देखें, जैसे हम हमारी जन्म कुंडली में प्रथम भाव को देखते हैं, लग्न को देखते हैं, वैसे ही नवमांश कुंडली में भी प्रथम भाव को देखना पड़ता है। तो सबसे पहले तो आपकी दृष्टि नवमांश कुंडली के प्रथम भाव पर होनी चाहिए। पूर्व में भी मैंने नवमांश के बारे में जानकारी दी है, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देखें। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ पर नीचे लाल बटन है सब्सक्राइब का। यदि चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में आपको सभी जानकारियाँ समय पर मिल पाएगी। जो भी वीडियो मैं नए-नए वीडियो डालूंगा आप तक समय पर पहुंच पाएंगे। तो आपको देखना है, आपके लड़के या लड़की की कुंडली को ही देखना है और उसके नवमांश चार्ट को देखना है। आपका लड़का है, आपकी लड़की है, विवाह के बाद उसकी स्थिति देखनी है लाभ वाली। मान लीजिए आपकी लड़की है तो लड़का इनकम अच्छी लेगा या नहीं लेगा, या ससुराल से आपकी लड़की को लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, या आपका लड़का है जहाँ कहीं भी विवाह करेगा तो ससुराल से लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसके साथ ही जो पत्नी आएगी वह भी अच्छा लाभ देने वाली होगी या नहीं होगी, आपकी कुंडली से ही पता लगाना है।
आप अपनी कुंडली खोलें और कुंडली में नवमांश को देखें और लग्न कुंडली, दोनों कुंडलियों को देखना है। एक तो नवमांश कुंडली को देखना है, एक लग्न कुंडली को देखना है। सबसे पहले तो आप एक बात नोट कर लेवें कि राशियों के स्वामियों को नोट कर लेवें। यहाँ पर आप एक चार्ट भी देखें, इस चार्ट को आप समझ लेवें कि किस राशि का स्वामी कौन है। जैसे मेष राशि का स्वामी मंगल है, इसका एक का अंक होता है। दो नंबर जो राशि है उसका स्वामी शुक्र है, वृषभ राशि है। तीन नंबर मिथुन राशि बुध स्वामी। तो इस प्रकार से बारह राशियां आपके सामने लिखी हुई है, उनके स्वामी लिखे हुए हैं। इस चार्ट को याद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसी से आप राशियों के स्वामियों का पता कर सकते हैं। जैसे मीन राशि है तो बारह का अंक है और उसका स्वामी कौन है? गुरु। जैसे वृश्चिक राशि है, आठ का अंक है, उसका स्वामी कौन है? मंगल। जैसे मकर राशि है, दस का अंक है, स्वामी शनि है। कुंभ का स्वामी भी शनि है, ग्यारह का अंक होता है कुंभ राशि का। तो आपको नवमांश कुंडली देखनी है, सबसे पहले नवमांश कुंडली देखनी है। वापस आप यहाँ पर कुंडली देखें, प्रथम भाव को देखना है। नवमांश कुंडली जो है खोलकर देखनी है, उसका प्रथम भाव फर्स्ट हाउस देखना है, वहां पर क्या अंक लिखा हुआ है। जो भी अंक नवमांश चार्ट में प्रथम भाव में लिखा हुआ है वही नवमांश का स्वामी कहलाएगा। सीधी सी बात, नवमांश का स्वामी कौन है? जो सर्वप्रथम, जैसे लग्न का स्वामी होता है वैसे ही नवमांश का स्वामी प्रथम भाव से पता लगेगा। तो नवमांश कुंडली में जहां पर जैसे लग्न है वैसे ही प्रथम भाव जो नवमांश का होता है उसको देखें, वहां पर क्या अंक लिखा हुआ है उसे ध्यानपूर्वक देखें और उससे उस राशि का पता लगाएं, राशि के स्वामी का पता लगाएं और फिर आपको देखनी है लग्न कुंडली। जैसे ही आपको पता लग गया कि नवमांश का स्वामी कोई एक प्लेनेट है, चाहे सूर्य हो, चाहे शनि हो, चाहे मंगल हो, गुरु हो, चंद्रमा हो, बुध हो, शुक्र हो, आपको जैसे ही पता लग गया कि नवमांश के प्रथम भाव का स्वामी ये ग्रह है, तो उस ग्रह को अब आपको लग्न कुंडली में देखना है। ध्यान से सुने मेरी बात को, नवमांश के प्रथम भाव के स्वामी को लग्न कुंडली में देखना है कि यदि वह द्वितीय भाव में बैठा हुआ है। देखें आप ध्यान से, द्वितीय भाव और ग्यारहवें भाव को। दूसरा भाव धन का भाव होता है, ग्यारहवां भाव आय का भाव होता है। तो नवमांश कुंडली के प्रथम भाव का स्वामी यदि लग्न कुंडली के द्वितीय भाव में हो या ग्यारहवें भाव में हो, सिंपल सा सूत्र है।
ऐसी स्थिति में लाभ वाली स्थितियां बनेगी विवाह के बाद। यदि वह जो नवमांश का स्वामी है यदि द्वितीय भाव में या ग्यारहवें भाव में शत्रु राशि पर है, ऐसी स्थिति में थोड़ी समस्या अवश्य रहती है, लेकिन फिर भी लाभ तो मिलेगा ही। एक बात और आप समझ लें कि जहां कहीं पर भी आपका मिलान होने वाला है, मान लीजिए कोई लड़की है, उसका मिलान जिस किसी लड़के के साथ होने वाला है, तो उस लड़के की कुंडली में या लड़के का मिलान, आपका लड़का है जिस लड़की से मिलान हो रहा है उस लड़की की कुंडली भी देखें, लग्न कुंडली, उसमें प्रथम भाव, पंचम भाव, नवम भाव के स्वामी कौन है उनका भी अवश्य पता करें। लग्न, पंचम, नवम ये त्रिकोण कहलाते हैं। यदि इनके स्वामियों की दशा आने वाली है निकट भविष्य में, तब भी लाभ वाली स्थितियां बनती है। तो इस बात को भी अवश्य समझना होगा। पूर्व में भी इसके बारे में मैं जानकारी दे चुका हूं कि जिस किसी लड़के या लड़की के साथ आपका मिलान हो रहा है, आपकी लड़की है जिस किसी लड़के के साथ मिलान हो रहा है, आपका लड़का है जिस किसी लड़की के साथ मिलान हो रहा है, उसकी कुंडली में आपको यह भी देखना होगा कि उसको क्या दशा चल रही है या आने वाले समय में दो पाँच सालों में क्या दशा लगने वाली है। यदि वह दशा त्रिकोण के स्वामियों की दशा है तो बहुत अच्छी स्थिति रहेगी। और सर्वप्रथम स्थिति तो मैंने आपको बता ही दी कि नवमांश का स्वामी नवमांश कुंडली के प्रथम भाव में जो राशि लिखी हुई है उसका स्वामी यदि लग्न कुंडली में दूसरे भाव में हो या ग्यारहवें भाव में हो, ऐसी स्थिति में विवाह के बाद धन लाभ वाली स्थितियां, ससुराल से भी लाभ वाली स्थितियां बनती है। बहुत सामान्य सा विषय है। यदि आपको यह विषय अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। यदि शेयर करेंगे तो और भी लोग इस जानकारी को प्राप्त करेंगे, उनको भी ज्योतिष संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिलेगी, वे भी लाभान्वित होंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।